Morning students, welcome to Scholars Public School Jaora. हम अब तक क्लास सिक्स के लिए chapter number five grouping material हम पढ़ रहे थे, जिसके अंदर हमने grouping of object material around us हमने अच्छे से पढ़ लिया था। अब हमारा टॉपिक चल रहा है प्रॉपर्टीज़ ऑफ मटेरियल, जिसके अंदर हमने लास्ट लेक्चर में दो प्रॉपर्टीज़ जानी थी, हाँ, एक अपीयरेंस जाना था, साथ ही साथ एक हमने टेक्सचर के बारे में कुछ लस्चर जाना था। आज हम Hardness के बारे में जानेंगे। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर। सो आपको अभी तक, अ, कंसेप्चुअल क्लैरिटी अच्छे से हो रही होगी कि किस तरीके से मटेरियल को हम किस तरीके से डिवाइड करते हैं। सो आज का हमारा टॉपिक है Hardness. सो शुरू करते हैं। सो देखिए Hardness, अब सिंपली अगर हम बात करें, सो जो भी चीज़ अगर हम उसको प्रेस करते हैं, प्रेस मतलब किसी चीज़ को दबाना, अगर वो इजीली दब रही है यानी कि वो हार्ड नहीं है। मान लीजिए हमारी वॉल, अब आप अपनी वॉल पे अगर आप पुश करेंगे वॉल को तो वो उसके अंदर कोई चेंज नहीं आएगा, यानी कि वो हार्ड सब्सटेंस है। इसी के अलावा अगर आप देखें तो हम बात कर सकते हैं हमारा कुछ ऐसे मटेरियल जैसे हम आटा, जो आटे का जो आप गूंद लेते हैं, अब उसके बाद आप उसमें हल्का सा प्रेस करते हैं तो उसके अंदर चेंज आ जाता है, उसके वो अंदर की तरफ दबने लग जाता है। तो ऐसी कंडीशन में हम उसे सॉफ्ट बोल सकते हैं। सो सॉफ्ट और हार्ड हमें अच्छे से पता है, सॉफ्ट और हार्ड होता क्या है। अब इसी को हम थोड़ा सा फर्दर बढ़ेंगे इस टॉपिक में। सो देखिए, how will you find whether a substance is hard और सॉफ्ट, कैसे पता करेंगे? So to know about hardness of substance we will try to compress it. अब कंप्रेस इट यानी सेम चीज़ क्या आपने कंप्रेस करना चाहा, मतलब उसको पुश करना चाहा। Material that can be compressed called soft materials. अब जो कंप्रेस हो गए, जिनके ऊपर चेंज आ गया जिनकी बॉडी में, उन्हें हम सॉफ्ट मटेरियल बोल सकते हैं। And material that can not be compressed are called hard materials. ये भी समझ में आ गया कि जो कंप्रेस नहीं हो पाए वो कैसे हो गए, मटेरियल, हार्ड मटेरियल। अब can you name the hardest substance found in the nature? So बिल्कुल डायमंड, आप लोग ध्यान रखेंगे, डायमंड जो होता है वो दुनिया का सबसे हार्डेस्ट मटेरियल होता है, ये बात ध्यान रखिएगा आप, ठीक है। कि अगर आपसे कोई पूछे कि हार्डेस्ट मटेरियल कौन सा है इस अर्थ पे, तो हम क्या बोलेंगे, डायमंड, ठीक है। अब Hardness अभी एक्टिविटी है हमारे लिए कि to understand hardness of material. So देखिए सॉफ्ट टॉय, सॉफ्ट टॉय आप लोग जिससे हम खेलते हैं, so simply made of of fabric saturated with some soft material, ठीक है। रबर टॉय और प्लास्टिक टॉयज, ठीक है। आप लोगों ने क्लासीफाई कर ली तीन तरीके से कि एक रबर का टॉय है, एक सॉफ्ट टॉयज है और एक प्लास्टिक टॉयज है। सॉफ्ट टॉयज में आप जैसे टेडी बियर हो गया आपका, पांडा हो गए जो आप छोटे मोटे। रबर के टॉय में हम देखते हैं, हम बतख देखते हैं जो रबर की बनी हुई होती है जिसमें से आवाज़ आती है। और प्लास्टिक के सो जो आप मेनली कार, आपका ट्रक और जेसीबी आप यूज़ करते हो टॉयज़ में, आप खेले होंगे आपने बचपन में।
सो नाउ टॉय हम क्या करेंगे, हर टॉय को नाम दे देंगे one two three so one, जितने आपके पास टॉय है उतने हमने नाम दे दिए, ठीक है। Feel the try and try to compress each of them. Simple सी बात है, आप क्या करेंगे, उन्हें कंप्रेस करने की कोशिश करेंगे। अब जैसे जैसे आपने कंप्रेस किया तो आप उन्हें यहाँ पर नोट करके देखेंगे कि जो कंप्रेस हो गए वो क्या है, सॉफ्ट टॉय, जो कंप्रेस नहीं हुए वो कैसे हो गए, हार्ड टॉय। अब देखिए, अब यहाँ देखिए, ये जो प्लास्टिक का है ये कंप्रेस में जाएगा, नॉन कंप्रेसिबल में जाएगा। ये नॉन कंप्रेसिबल में जाएगा क्योंकि पुश नहीं हो पा रहा है, कंप्रेस नहीं हो पा रहा है। अगर ये हमारा जो टेडी बियर है, अगर इसको पुश करेंगे तो कंप्रेस होगा, बोले नहीं होगा, क्या होगा, बिल्कुल होगा, तो हम उसे सॉफ्ट टॉय में डाल देंगे। तो ये एक्टिविटी आपको आप घर पे भी परफॉर्म कर सकते हैं कि soft toy, rubber toy are compressible, ठीक है। ये अगर रबर का ऑब्जेक्ट है तो रबर के ऑब्जेक्ट को भी आप पुश करेंगे तो उसकी बॉडी में चेंज आ जाएगा, इसलिए वो कैसा टॉय है, कंप्रेसिबल है ना, और plastic toys are non compressible, ठीक है। इतनी बात अच्छे से समझ में आई आपको, ठीक है। अब थोड़ी सी आगे बात करते हैं, मेटल्स जो हम देखते हैं, लोहा हो गया आपका, कॉपर हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, आर हार्ड, ये कैसे होते हैं, हार्ड होते हैं। Whereas metal such as sodium, potassium and calcium are soft, ठीक है। अब आपने कभी भी सोडियम का तो हम कुछ हार्ड मटेरियल हम यूज़ करते नहीं है, सोडियम हम मेनली हमारे फूड प्रोसीजर में और लेबोरेटरी यूज़ में करते हैं। सो सोडियम कैसे हो गए, सॉफ्ट हो गए। सोडियम तो इतना सॉफ्ट होता है कि आप इसे, अ, चाकू से भी काट सकते हो, इतना सॉफ्ट मटेरियल होता है। अगर, अ, फर्दर आप कभी आगे पढ़ेंगे कि which is a material that can be easily cut by knife. So sodium और पोटेशियम इतने सॉफ्ट मेटल्स होते हैं, ठीक है। So plastic can be soft और hard depending upon its method of preparation, ठीक है। प्लास्टिक को हम सॉफ्ट और हार्ड बोल सकते हैं, कारण क्या है, प्लास्टिक हमारे ऊपर है कि हम जैसा उसको बनाना चाहें, हम चाहे तो उसे सॉफ्ट बना सकते हैं, चाहे तो हम उसे हार्ड बना सकते हैं, ठीक है। आपके क्लॉथ्स और फैब्रिक का सॉफ्ट मटेरियल हमें पता है सर अच्छे से, एक्सेप्ट एस्बेस्टॉस। ये क्या एस्बेस्टॉस क्या होते हैं, द फायर रेजिस्टेंस क्लॉथ। आप लोगों ने देखा होगा कि कहीं पर आग लग जाती है तो आग बुझाने वाली गाड़ी फायर ब्रिगेड आती है। सो उनके जो कर्मचारी हैं उनके लिए कुछ सेफ्टी मेजर्स रखते हैं उनके कपड़े। सो जो फायर एक्सटिंग्विशर्स, जो हमारे फायर फाइटर्स लोग हैं जो कपड़े पहनते हैं वो किसके बनते हैं, एस्बेस्टॉस के, ठीक है। सो वो क्लॉथ के इसमें काम आते हैं कि वो जो हमारी हीट आ रही है जो आग की वजह से उसे वो रोक पाए, इसलिए, ठीक है। Wood and glass are hard material, आपका लकड़ी और कांच आपके हार्ड मटेरियल है, आपका अच्छे से समझ में आता है। साथ ही साथ रबर आपका सॉफ्ट मटेरियल है।
हमें इतनी बात अच्छे से समझ में आई, ठीक है। और आपको ये इंक्वायरी करके आनी है, ये अच्छे से पढ़ना है आपको कि आपको ये देखे ये मटेरियल दे रखे हैं और ये मटेरियल दे रखे हैं। अब इसमें से आपको पता करना है कि कौन से हार्ड है कौन से सॉफ्ट है। तो देखिए ड्राई फ्रूट्स तो ऑलमोस्ट बहुत सारे सॉफ्ट ही होते हैं और साथ साथ जो हमारे ये फ्रूट्स है ये मोस्टली कुछ सॉफ्ट होते हैं कुछ हार्ड होते हैं। अब हमें यही पता करना है, ठीक है। अब बात आती है रफनेस की। सो रफनेस क्या होता है? Some materials are smooth while other are rough. अब रफ जैसे मैंने आपको बताया था कि कोई रॉक है, आपका पत्थर है। अब एक पत्थर बिल्कुल आपके घर में जो लगा हुआ है अभी आप देख पाएंगे, सो कैसा एकदम पूरा फ्लैट और मतलब एकदम अच्छे से पॉलिश किया हुआ है, लाइक कोटा स्टोन या मार्बल। सो वो कैसा है? स्मूथ है, वो शाइनी है। साथ साथ कुछ ऐसी जगह आपने के अब आपने रोड पे देखा होगा, रोड थोड़ी उबड़ खाबड़ है तो रफ, तो रफ और स्मूथ के बीच का आपको अंतर समझ में आया कि एकदम फ्लैट और एक जैसा रोड तो आपकी कैसी हो जाएगी वो स्मूथ, और अगर उबड़ खाबड़ है तो उसे हम क्या बोल देंगे rough. So material having a fine textured surface is called smooth surface. अब टेक्सचर क्या होता है तो यहाँ देखिए, the characteristics of surface is object is called texture. Texture is usually described as smooth और रफ, सॉफ्ट, हार्ड, कोर्स और फाइन और मेटल और ग्लॉसी। अब देखिए ये टेक्सचर क्या होता है कि मान लीजिए आ, आपकी दीवार है, आपकी दीवार पर आपने देखा होगा कुछ लोग वॉलपेपर अपनी दीवारों पर लगाते कि अच्छा दिखे, उसके अंदर हम क्या करते हैं इमेजेस डलवाते हैं। सो वो इमेजेस का कलर कैसा है, वो कैसी सॉफ्ट है या हार्ड है या रफ है या स्मूथ है, ये सारी चीज़ें हम किस में हम उसको डालेंगे टेक्सचर में उसका, ठीक है। टेक्सचर हर चीज़ किसी चीज़ में मिल जाएगा आपको, आपको कार में भी मिल जाएगा कि कार का टेक्सचर कैसा है, तो देखा होगा कि कुछ कार्स किनका कलर शाइनी होता है और कुछ कार डल कलर की होती है। सो ये सारी चीज़ें उसके टेक्सचर में गिनाती है, ठीक है। सो मेटल हैविंग अनइवन और rugged surface with a wrinkle और ridges on the surface is called rough material. इतनी बात अच्छे समझ में आई। अब स्मूथ मटेरियल कौन से होते हैं? सिल्क होता है, वेलवेट होता है, most material, most metal, pebble, cheese, plastic, glass, mirror, ये सारी चीज़ें किसके अंदर आती है? स्मूथ मटेरियल के अंदर आती है। साथ ही साथ रफ मटेरियल में cotton, jute, flask, wood, brick, sand, rock samples, bark of a tree and bread, ये सारी किस्म आती है रफ सरफेस, रफ मटेरियल्स में आती है। तो आपको एक बार और ये लिस्ट अच्छे से पढ़ लेनी है जिससे आपको समझ में आए अच्छे से।
और आज के लिए इतना ही। आ, हम बाकी की चीज़ें नेक्स्ट चैप्टर में सॉरी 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 एक आपके लिए होमवर्क है। आप लोगों को ये जो टेबल है इसे फिल करके आना है। अब इस टेबल में फिल क्या करना है आपको कि मान लीजिए मैंगो है तो अब आप इसको जब पील करेंगे तो इसकी सरफेस हार्ड रहेगी या सॉफ्ट रहेगी, ठीक है। स्मूथनेस और हार्ड क्या बोल सकते हैं, रफनेस, ठीक है, कि स्मूथ है या रफ है, तो ये चीज़ हमको पता करनी है। तो आपको ये अपनी बुक के अंदर फिल करनी है कि इसको जब हम पील करेंगे, पीलना यानी कि छीलना, तब हमें स्मूथ सरफेस मिल सॉरी रफनेस मिलती है या स्मूथनेस मिलती है, ठीक है। आप इतनी बात अच्छे से जानेंगे। Thank you so much, God bless you all. ये आपको करना है याद से।